आज की इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C, Android mobile phone में आप अपने mobile phone में hot spot के password को change कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको detail में जानकरी देने वालों तो चलिए आप यह वीडियो को में start कर लेते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले mobile phone का setting page उपन करना है इसमें आपको नीचे की side यह option मिलता है portable hot spot इसे select करना है अब इस page में आपको नीचे पासवर्ट का यह option है देखे जो भी आप नया password एंटर करेंगे न वो password आपका कम से कमना 8 अंकों का होना चाहिए यहाँ पर देखे लिखा हुआ भी आ रहा है at least 8 character ठीक है इस बात का ध्यान रखना है तो यहाँ पर मैं 8 अंक यहाँ पर एंटर कर देता हूँ इसके बाद आपको सबसे ओपर यह right